अलो स्टुनेंट्स, वेलकम बेक तुम्हाँ योट्यूब कैनल, आज हम और बेसिक अकाउंटिक टर्म सीखेंगे, जिसका नाम है बैट डैट्स एंड प्रोविजन फॉर बैट डैट्स स्टुनेंट्स, इन दोनों टर्म्स को समझना बहुत जरूरी है, इसको अच्छे से समझेगा, क्योंकि ये आगे बहुत जादा काम आने वाला है आप लोगों के लिए, तो सबसे पहले हम सीखेंगे बैट डैट्स क्या होता है बैट डैट्स को समझने के लिए मुझे अपने पिछले वीडियो में थोड़ा सारी कॉल करना पड़ेगा, जहां हमने डैटर्स और क्यागिटर्स के बारे में सिंखा था, हम अभी डैटर्स के लेके चलेंगे, उससे आपको हम इस बैट डैट्स के बारे में समझाएंगे, पारे में अपने अपने उपने खेस राड़े था, मैं एक शिर्टैटर्स को बनाने वाला काम करता हूं, अब स्टित रथा कि एंड दा रेंट ऑफ फाइव हंडड़ हमने दिया था पर शर्ट 25,000 है यह 25,000 की हमने शर्ट को अपने आगे रिटेलर को बेचा था 25,000 है और इस रिटेलर का नाम पर अग्जामपल कुमार कुमार साहब ने क्या किया था 25,000 में से 5,000 तो कैश दे दिये थे बैलन्स 20,000 टूबी पेड लेटर दो महिने तीन महिने में ऐसे बोला था कि दो तीन महिने में दे दिये जाएंगे दोस्तों आज कल के बिजनेस एंवार्मेंट में मैक्सिमम एटी परसंट ट्रांजक्शन्स क्रेड़िट पर होती है तो इसी तरह कुमार साहब ने भी 20,000 अभी ना देके यह प्रॉमिस किया कि मैं तीन महिने बाद दे दूँगा तो यह हमारे हो गए थे टैटर्स 20,000 टैटर हो गए तो इसका मतलब टैटर्स क्या होगे हमारे अगेंस्ट क्रेड़िट सेल और यह कहां जाते हैं एक एसर्ट में क्या क्या लाते हैं करन्ट एसर्ट थिक है यह हमारा फॉर एक्जांपल यह यह था 2019-2020 के यह एंड पर हमने डैटर्स अपने वुक कर लिए थे 20,000 रोफिस अगेंस्ट मिस्टर कुमार अब दो तीन महीने बाद जब मेरा रेप्रेसेंटर्टेटिव जाता है तो कुमार साब कहते हैं कि मैं 20 तो नहीं दे सकता मेरी ऐसी हालत नहीं आए मेरे कुछ भी बहाना कि मैं नहीं दे सकता मैं 19,000 दे सकता हूं है अब 19,000 दे सकता हूं और साथ में 50 शर्ट्स का और एक अर्डर ले जाओं 50 शर्ट नेक्स टायम प्र और लेजाब अब अगर मान लोग गो 19,000 देंगे तो एक ख़जार रुपय तो महीना लॉस है तो मेरा रेप्रेसेंटर्टे से और फिफ्टी शर्ट्स का और लियाओ तो ठीक है क्योंकि इन्होंने पहले ऐसे कभी नहीं किया यह तो हमारे गुट डैटर्स थे इन्होंने कभी भी ऐसे पहले नहीं कि इसदर फर्स टैम यह ऐसा बोल रहे हैं कि मैं 19 दूंगा यह कदर दूंगा ही तो पचास हजार का द सुखें नाइटीं थाउजंड हमें निकींपर निकीन हमने तो एंट्री अपने टेर्स में टूंटी थाउजंड की डाला लिए ना तो 1000 फिर हमें मिलें तो एक हजार रुपें यह हमारे लिए हो गए एट्स एक टेट मेंस बैड डैट का क्या मतलब हो गया अमाउंट विच इस नौट रिकवरेबल अब यह रिकवरेबल नहीं है इस गॉन फॉर एवर यह यह मौन देट टोटल लॉस्ट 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 कंपनी बैड एक यह मतलब हो गया ठीक है चलो अब मेरे को यह लगता है कि जब यह गुड डैटा थे अभी तक उन्होंने हमेशा पूरा पैसा दिया है इस दफ़े इन्होंने 1000 रुपीज कम दिये हैं छोड़ने को बोला है तो ऐसे तो मेरे और भी बहुत सारी डैटा है है फॉर अग्जामपल मेरे टॉटल टैटर्स को अगा में हैं है तो लाक रुपे के हैं 20,000 सब्यूंद इसके अलावा और भी डॉटास है टॉटल कंपनी के ज़िए तू लेक्ट शोटीज है अगर उनमें से भी सारे गुड्स गुड्ड डैटर्स हैं अगर उनमें से भी क इतने नहीं दे सकते हैं लोगडाउन है मंदी है कुछ भी बहना लगा सकते हैं तो इन लोगों में से भी अधर किसी ने बोला तो हमें तो कुछ उसका प्रोविजन करना पड़ेगा ना तो फॉर अधर हम एस्टीमेटेड कुछ फाइव परसंट लगा लेते हैं कि इन में से भी फाइव परसंट ऐसा होगा जो हमको पैसा नहीं देंगे जो हमें लॉस हो जाएगा फाइव परसंट कितना हो जाएगा दो लाग था 10,000 तो 10,000 हमारा क्या हो गया प्रोविजन फॉर प्रोविजन फॉर प्रोविजन फॉर डाउट्फुल दैट्स यह हमारी एस्टीवेटेड फिगर प्रोविजन फॉर एंटिसिपेट्री कंफर्म नहीं है हम मान के चल रहे हैं कि इनकी तरह यह पांच परसंट नहीं दिया इनकी तरह अगर फाइव परसंट और भी डेटा से निकली आए जो नहीं को नहीं दिया पैसा तो फिर हमने उसक कि तेख और रशी कि तानЧто प्रोविजन फॉर डाउट फॉल ड्स आउट फुल इसलिए है कि दे खेर को डिया तो ठीक है और अगर नहीं दिए तो हम मान के चल रहे हैं हमारे यह ठीक है यह प्रोवीजन फॉराउट प्रोव्ट एप्ट जो की मिल सकता है हो सकता है पूरा 10,000 मिल यह हो सकता है एक भी न मिले हो सकता है फिर 5,000 उसमें से वापस आ जाए तो स्टुडेंट्स अब आपको बैट डेट्स और डाउटफुल डेट्स में डिफरेंस समझ में आ गया हो इसको हम एक दफरे लिखके और समझ लेते हैं कि इन दोन गया था इसका बयाट डेट क्या होते हैं इस से इतिस्थ इस अमान यह जो यह नोड़ी और आवर में नॉट उटी रिएक्ट नां यह यह वग यह गर में बह शह क amiga में बी और में नॉट भी में नॉट भी रियलाइज्ट दूसरा डिस्वेंस क्या है पैट डेट्स हमारे क्या होते हैं टोटल लॉस बिल्कुल अब यह लॉस यह लॉस है इसे एक से कम्प्लीट लॉस कि विद्फ लॉस टूदा कंप्री और यह क्या है एंटिसिपेट्री एंटी इसी एंटिसीपेट्री लॉस यह तो लॉस कंफर्म लॉस है और यह हमारे एंटिसीपेशन में हम लॉस फिकर एक्जम की होगा थर्ड एक और डिफरेंस पांगे चलनी लिए बैक्डेक्स को हम सब्सक्राइब करने तो इसको अपने बुक्स में से राइट ऑफक और इसको राइट पर नहीं करते हैं इसको प्रोविजन घाल ले चैनल नेक्स्ट यह विए प्रोवीजन डाल दी है तो बैसिकली यह डिफरेंस हो गया बैट डैट्स और डाउटफुल डैट्स में अब हम एक कोश्चन आता है कि डाउटफुल डैट्स हम बनाते ही क्यों है क्यों प्राविजन करें क्यों फिगर एक अपने अपने उसमें 10,000 रुपीज यह से नहीं हमाना हमने क्यों मान के चल लें कि हम यह लॉस होगा तो उसको समझने के लिए हम आगे चलेंगे मैं इसको भी रप कर लेंगा तो स्टुडेंट्स हम बात कर रहे थे कि हमने डाउटफुल डैट्स के लिए प्राविजन क्यों रखा हमने क्यों अपने करन्ट अकॉंटिंग यह मैं से 10,000 रुपीज लेस कर दिये अपना प्राविट कम कर दिया ऐसा क्यों किया तो इसके पीछे कुछ गाइडलाइन्स ह है जो की हमारी अकाउंटिंग स्टेंडर्स जिसको बोलते हैं अकाउंटिंग स्टेंडर्स अकाउंटिंग फ्रिंसिपल्स कंसेप्ट यह अभी आपने नहीं जाना है या अब भी अगले जो आपका चैक्टर है अकाउंटिंग स्टेंडर्स के नाम से उसमें आप ICAI आपने नाम सुना होगा ICAI has issued some accounting standards which are mandatory to follow by all the business enterprises by all companies, firms, sabko mandatory है un accounting standards ko follow करना in order to arrive at the accurate and fair financial position of the company company की जिस्ते की बिल्कुल fair, accurate financial position पता लग सके ऐसा ही एक principle है Prudence Concept Principle भी कह सकते हूं Prudence Concept का Detail में तो हम आगे समझेंगे बहुत बढ़ा Concept है Brief में मतलब बता देता हूं Prudence का मतलब है Vivek बुद्धी जी से कहते हैं कि Vivek से सोचो वो कहता है यह principle कहता है कि anticipate all future losses in the current accounting but do not anticipate any profit तो हमने तो अपने anticipate कर लिया Current accounting है हमारा 1920 है इसके end में हमने total debtors का यह जो हमें part है 10,000 रुपीज हमने anticipate कर लिया as per this principle, prudence principle अब next year में अगर यह जो हमने provision डाला है यह अगर हमें बिल्कुल नहीं मिलता 10,000 रुपीज तो कोई problem नहीं क्योंकि हमने इसका पहले entry कर रखे प्रविजर डाला है लेकिन इसमें से हमने कुछ पैसा मिल जाता है पूरा ही मिल जाता है 10,000 तो profits के लिए कुछ भी नहीं है profit अगले साल के 2021 के लिए वो profit आजाएगा next accounting year के लिए वो profit माना जाएगा तो अब दूसरा एक और तर एक और है principle यह तो एक principle हो गया दूसरा principle है matching principle according to this matching principle it is necessary to match the revenue of one accounting period with the expenses of the same accounting period मतलब यह जरूरी है कि हम एकी accounting period के revenue को उसी accounting period के expenses के साथ match करें जैसे कि हमारे यह debtors थे 20,000 रुपीज इसमें हमारा सारा profit नहीं है सारा हमारा revenue नहीं है इसमें हमारा expenses इंग्लूड़ेड है यह दोनों revenue plus expenses दोनों इंग्लूड़ेड हों के मारे और दूसरा हमारा जो यह टू लैक्स रुपीज हमारा total debtors जो थे इसके अंदर भी हमारा revenue इंग्लूड़ेड है और expenses इंग्लूड़ेड है इस वज़े से हमें प्रविजन for doubtful debts बनाना पाड़ा तो फ्रेंड्स यह दो accounting standards हैं जिनकी वज़े से प्रविजन for doubtful debts हमारे लिए mandatory हो जाता है बनाना थे लिए उमीद करता हूं कि bad debts और provision for doubtful समझ में आगया होगा और अगर है तो कमेंट्स में जवाब दोंगा पर इतना और बता दूं यह अभी सिर्फ से हमने पड़ा है हमने अभी इसका accounting treatment नहीं देखा है वह बहुत बड़ा है अगर मैं आपको अभी समझाऊंगा था को कुछ समझ में आएगा क्योंकि आप अभी बिगनर है उसको हम समझने के लिए आगे के क्योंकि आपक आप उन्हूंगा अपको क्यों मैं आपको कि एप में कि अपको बर मैं台 है यह है